Hello, welcome to my channel. आज आपका इस न्यू सीरीज में स्वागत है। ये एक सीरीज होने वाली है जो रीडिंग के लिए है, स्पेशली JAPANESE READING के लिए, और ये उनके लिए होने वाली है जिन्होंने अभी तक रीडिंग को स्टार्ट नहीं किया है या फिर उनको रीडिंग का पता नहीं है कि कैसे करनी है, और उन्होंने लगभग हिरागाना और काताकाना पढ़ रखा है, थोड़ा सा उनको पता है कि सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूं। I hope कि आप एक पेन और पेंसिल या फिर कॉपी एक आधी लेके बैठें ताकि आपको जो भी वोकैबुलरी आपको पता चले उसको आप अपने पास नोट कर लो, आप उसको याद कर लो। जो भी नई वोकैबुलरी आपको पता चले उसको आप याद कर लो। ये वीडियो में आपको, जैसे मुझे मान लो कि मुझे कोई पता नहीं है वोकैबुलरी कौन सी है, मुझे सिर्फ इतना पता है कि हिरागाना आता है, काताकाना आता है और मुझे सेंटेंस का स्ट्रक्चर पता है, तो मैं अपनी वोकैबुलरी को रीडिंग करते हुए कैसे इंप्रूव कर सकता हूं, ये सभी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास है, ये है मोंदाई इची, जिसमें आपको मोंदाई इची दी हुई है। इची मतलब वन, और पहली मोंदाई में आपको ये पैराग्राफ, छोटा सा पैराग्राफ लिया है मैंने, इसको अभी हम सोल्व करने वाले हैं। और मैं चाहता हूं कि आप सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे पॉज करो और आपको जितना आता है यहीं पे पॉज करके आप देखो कि आप इसको पढ़ सकते हो, पढ़ पा रहे हो। अगर आप नहीं पढ़ पा रहे तो ये वीडियो को पूरा देखना। तो इसको मैं सोल्व करने की कोशिश करता हूँ। I hope कि आपने इसको पढ़ लिया होगा। और चलो सबसे पहले देखते हैं कि हमें क्या दिया हुआ है। सबसे पहली लाइन में है ए बोल रहा है, ए और बी दो पर्सन है। ओके, सो ए बोलता है कि अगर आप देख पाओगे कि ये जो, अगर किसी ने रीडिंग करी नहीं है, कभी कभी नहीं करी है, तो उसको शायद नहीं पता होगा कि JAPANESE में गैप दे के नहीं लिखते हैं, थोड़ा गैप छोड़ छोड़ के लिखते हैं। जैसे एक सेंटेंस है, ये आपका शाता है, ठीक है, तो ये आपका शाता, इन सब में एक गैप होता है, एक एक स्पेस होती है, बट JAPANESE में स्पेस नहीं होती है। तो आपको इसका ध्यान रखना है कि सेंटेंस का जो वोकेबुलरी है, जो आपने पढ़ रखी है, जहाँ जो आपने सुनी हुई है वोकेबुलरी, वो बनती है क्या। जैसे अभी मैं इसमें पढ़ने वाला हूँ, ए बोल रहा है कि सबसे पहले देखो किनो, एक वर्ड है किनो, कासा, ओ एक पार्टिकल है, और नेक्स्ट पर नेक्स्ट वर्ड है खाई माश्ता। किनो कासा ओ खाई माश्ता। अगर मैं आपको बताऊं इनका मीनिंग, किनो का मीनिंग होता है कि येस्टरडे, कासा का मीनिंग होता है अम्ब्रेला, ओ एक पार्टिकल हो गया, और खाऊ, खाऊ का मीनिंग होता है टू बाय, बाय मतलब वो कुछ खरीद रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर खाई माश्ता अगर पढ़ोगे तो आपको ये पता होना चाहिए कि माश्ता जो है वो है एक पास्ट फॉर्म को दर्शाता है, पास्ट फॉर्म को, पास्ट सेंटेंस है जिसमें माश्ता लगा होता है। आपने पढ़ा होगा खाऊ, खाई मास, खाई माश्ता, ठीक है। सो ऐसा तो इसमें आपको पता चलता है कि येस्टरडे उसने एक अम्ब्रेला खरीदा था, ओके। सो फिर बी बोलता है कि आ सोनो कासा देश का, मतलब आ एक एक्सप्रेशन, ओ ऐसा, जैसे ऐसे एक्सप्रेस करते हैं कि यार कुछ छोटा सा एक्सप्रेशन होता है। तो आगे लिखा है सोनो, सोनो का मतलब दिस, कासा अम्ब्रेला हो गया, और देश का ये वाला छाता क्या, ये वाला छाता बोल रहे हो क्या आप, ऐसा कुछ वो बोलना चाहता है। और आगे वो बोल रहा है कि किरेई ना कासा देश ने। सो यहाँ पे हमें क्या पता चलता है कि सबसे पहले उसने वर्ड यूज किया है किरेई, किरेई मीन्स ब्यूटीफुल, ना एक पार्टिकल हो गया, एक ना नाउन, ना, ना एक एडजेक्टिव हो गया। सो उसके बाद कासा है, मतलब वो बोल रहा है कि किरेई मतलब ब्यूटीफुल, ये, ये वाला छाता जो है अम्ब्रेला है वो बहुत सुंदर है। और जो यहाँ पे लास्ट में लिखा हुआ है ने पार्टिकल, ने लिखा हुआ है देश ने, इसका मीनिंग है कि यार वो कंफर्म कर रहा है, उसको बता रहा है कि हाँ यार ये बहुत सुंदर है ना, ऐसा ऐसा एक्सप्रेस होता है। बट हाँ हिंदी में आप ऐसा अंदाजा लगा सकते हो कि हाँ ये क्या कहना चाहता है। अगर इंग्लिश में इसको बोलना चाहेंगे तो, तो, तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, इंग्लिश में ट्रांसलेशन करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि जापानीज और हिंदी है ना बहुत ही सिमिलर है, बहुत ज़्यादा सिमिलर। तो तभी तो इंडियन जो है जापानीज को पढ़ने में काफ़ी आसानी होती है। सो, अगली लाइन में वो बोलता है कि थाकाकत्ता देश का, अगर आपको पता हो कि थाकाई, थाकाई का मीनिंग होता है, इसकी रीडिंग होती है थाकाई, थाकाई, थाकाई मतलब एक्सपेंसिव, हाई और एक्सपेंसिव दोनों मीनिंग होते हैं, एक हाई और दूसरा एक्सपेंसिव। सो, वो बोलता है, उसे पूछता है, ये लास्ट में अगर देखोगे का ऐड किया हुआ है देश का, देश का मतलब वो क्वेश्चन पूछ रहा है, का का मीनिंग कि वो क्वेश्चन कर रहा है अगले बंदे से कि महंगा था क्या, एक्सपेंसिव था क्या। सो, अब तक हमने क्या पढ़ा है कि ए बोलता है कि किनो कासा ओ खाई माश्ता, मैंने कल अम्ब्रेला खरीदा था। सो बी बोलता है कि आ ये वाला कासा क्या, सोनो कासा देश का, ये वाला कासा क्या, ये वाला अम्ब्रेला क्या। सो अगली लाइन में वो बोलता है किरेई ना कासा देश ने, बहुत सुंदर है ना ये जो अम्ब्रेला उसने खरीदा है। सो अगली लाइन में बोलता है कि थका काता देश का, ये महंगा था क्या। सो यहां तक हमने पढ़ लिया है। नेक्स्ट लाइन में जो ए बोल रहा है वो बोल रहा है ई ए, ई ए मीन्स नो। तो ए बोलता है कि ई ए मतलब उसने इसका जवाब दे दिया पिछला जो उसने क्वेश्चन पूछा था कि नहीं। अब वो अपना सेंटेंस बोलता है आगे कि क्योनन, क्योनन पिछले साल, इसका मीनिंग होता है पिछले साल, खत्ता नोवा जो मैंने पिछले साल खरीदा था वो थका कुते ओमोशिरो काता देश, वो जो था जो मैंने पिछले साल खरीदा था वो एक्सपेंसिव था एंड इंटरेस्टिंग था। बट ये वाला कासा मतलब ये वाला जो अभी अम्ब्रेला की बात कर रहा है जिसके बारे में उसने पूछा है कि यार ये तो बहुत सुंदर है, महंगा तो नहीं है, तो उसके बारे में वो अभी ब, ब, अभी बोल रहा है कि कोनो कासा वा खारू कुते ई देश, मतलब अभी वाला जो छतरी है जो उस अभी वाला जो उसका अम्ब्रेला है वो जो है खारू कुते, खारू कुते हल्का है एंड अच्छा है। ओके, सो इसमें आपको पता चल गया होगा कि वो क्या कहना चाहता है। बेसिकली उसने दो स्टोरीज बता दी कि एक तो मैंने पिछले साल लिया था उसके बारे में बता दिया कि वो कैसा था, और अभी जो लिया है उसने वो बता रहा है कि वो कैसा है। सो क्वेश्चन है कि किनोनो क्वेश्चन खिनो कल खत्ता कासा वा जो खरीदा था छाता, दोन्ना, दोन्ना मतलब कैसा कासा देश का, कल जो खरीदा था वो कैसा है। और कल हमने पढ़ा है यहाँ पे अगर आप देखो कि कोनो से जो बात वो शुरू कर रहा है वो कल की बात शुरू कर रहा है, और ये जो पिछली लाइन थी वो सारी क्यों ना पिछले साल वाले खाते की, पिछले साल वाले छाते की बात कर रहा है। सो कोनो से आगे अगर हम पढ़े कोनो का सा वा खारू कुते हल्का एंड अच्छा है। सो अब हम देखते हैं कि आंसर में हमारे पास क्या क्या दिया हुआ है। सो अगर हम पहला ऑप्शन पढ़ते हैं तो इसमें दिया हुआ है कि थका कुते, पहला ऑप्शन थका कुते ओमोशिरोई दिस, महंगा था, एक्सपेंसिव था।
एक्सपेंसिव एंड ओमोशिरोई, इंटरेस्टिंग। तो एक्सपेंसिव और इंटरेस्टिंग जो था वो तो था पिछले साल वाला, अभी तो लाइट वेट वाला जो है अभी अभी के लिए जो उसने खरीदा है, कल जो खरीदा था वो तो लाइट वेट है ना। सो, अगला ऑप्शन देखते हैं तो यासुई, यासुई देश गा ओमोशिरोई देश। यासुई मतलब, यासुई मतलब सस्ता, यासुई, ठीक है। अब हमने पैराग्राफ में जहां तक भी पढ़ा है उसमें कहीं पे ये वर्ड आया ही नहीं है कि वो सस्ता था, यासुई वर्ड आया ही नहीं, तो ये ऑप्शन बिल्कुल कैंसिल हो जाता। पहला भी कैंसिल हो गया और दूसरा भी कैंसिल हो गया। थर्ड ऑप्शन अगर देखते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है खारू कुते, हल्का, लाइट वेट, किरई देश, खारू कुते किरई देश। तो हाँ ये बात आई है कि वो लाइट वेट है। किरई, जब उसने दूसरे बंदे ने उसको क्वेश्चन पूछा था कि यार ये कासा बहुत सुंदर दिख रहा है, ये महंगा तो नहीं है, तो उसी अम्ब्रेला की बात कर रहा है जो उसने पिछले साल खरीदा था, क्योंकि वही तो लेके आया था ना वो अपने साथ। सो, अगर मैं फोर्थ वाले की बात करूं, यहाँ पे लिखा है किरई देश गा थाकाई देश। सो, अगर मैं ये लाइन चेक करूं, अगर मैं ये लाइन चेक करूं कोनों के बाद, कोनों के बाद, तो हमको ये कोनों के बाद यहाँ पे सिर्फ एक तो खारुई लिखा हुआ है और यहाँ पे ई लिखा है, एक लाइट वेट लिखा हुआ है और एक अच्छा लिखा हुआ है। यहाँ पे थकाकत्ता या फिर एक्सपेंसिव के बारे में या फिर चीप के बारे में बात नहीं की है। तो हमारा जो आंसर होने वाला है वो होने वाला है कौन सा, कौन सा आपको पता चल गया होगा कि थर्ड वाला हमारा आंसर होने वाला है। बाकी सारे कैंसिल हो जाते हैं क्योंकि बाकी सब में जो बातें की हुई हैं वो पैराग्राफ में नहीं थी। तो I hope कि मैंने थोड़ा सा ट्राई किया है कि आपको अच्छे तरीके से समझाया जा सके कि इसको, ये जो पैराग्राफ दिया हुआ है इसको कैसे सॉल्व करना है, और आपको बहुत ही ऐसी अच्छी अच्छी चीज़ें बताने वाला हूँ।
आने वाली वीडियोस में भी मैं आप।
सो, अगर आपको इसमें से कोई वोकैबुलरी अच्छी लगती है तो आप इसको वोकैबुलरी को याद करने के लिए साइड में लिख लें, अपनी कॉपी पे लिख लें। जैसे कुछ वर्ड्स हमने यहाँ पे पढ़े हैं कि थकाई, थकाकत्ता, खाई माश्ता और ओमोशिरोई और खारुई, ये सभी वर्ड्स आप अपनी कॉपी पे लिख सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इसी तरह से मैं आगे भी कल भी एक ऐसी ही वीडियो लेके आऊँगा जिसमें मैं एक दूसरा पैराग्राफ सोल्व करूंगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।